हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार The Logical Science में। मैं हूं Alok Singh Aatish और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं अपने Science के पहले सेट के डिस्कशन की। जी हाँ दोस्तों, हम लोग क्वेश्चन पीडीएफ के रूप में देख चुके हैं और जो भी हमारे नए व्यूवर हैं जिसको science set नहीं मिल पाई है तो वो हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दे दिया है। तो आइए बिना अपने समय को गंवाए हुए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं एग्जाम रेलेवेंट क्या कुछ सीख पाते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन, आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा जा रहा है कि जब बल और विस्थापन के बीच कोण 90 डिग्री हो तो किया गया कार्य डैश होगा। आपका ऑप्शन है ऋणात्मक, धनात्मक, उदासीन, शून्य। क्या होगा इसका आंसर आपको बताना है। मेरे मित्र, इस सवाल का जवाब देने से पहले हम लोग थोड़ा सा वर्क के कंसेप्ट को समझ लेते हैं, जवाब आप खुद ब खुद दे देंगे। तो आइए हम लोग Science के दृष्टिकोण से कैसे कार्य को परिभाषित करते हैं, Science के दृष्टिकोण से हम लोग वर्क को कैसे परिभाषित करते हैं। तो आप सभी कहेंगे सर एक ही सुर में कि सर जब किसी वस्तु पर हम बल लगाते हैं, किसी वस्तु पर बल लगाते हैं और वो वस्तु उस जगह से हट करके दूर चली जाती है, यानी कि वस्तु विस्थापित हो जाती है, तो उस वस्तु पर जितना बल लगाए हैं और वो वस्तु जितना विस्थापित हो रही है, दोनों के गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं सर? कार्य कहते हैं। या और ही आसान भाषा में कहते हैं कि किसी वस्तु पर बल लगाने से अगर वस्तु विस्थापित हो जाए तो Science के दृष्टिकोण से हम लोग क्या कहते हैं? कार्य हो रहा है। और कार्य के लिए हम लोग फार्मूला क्या पढ़ते हैं सर? तो W equals to F S पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं sir? W equals to F S। ध्यान में रखेंगे, जहाँ पे F क्या है सर? तो F आपका लगाया हुआ बल है और S क्या है सर? तो वस्तु के द्वारा तय की गई विस्थापन है। आप में से बहुत सारे मित्र कहेंगे कि सर इसका मतलब ये हुआ कि बल और विस्थापन के गुणनफल को हम लोग कार्य कहते हैं। बिल्कुल, बल और विस्थापन के गुणनफल को क्या कहा जाता है सर? कार्य कहा जाता है। लेकिन आपके क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जब बल और विस्थापन के बीच में 90 डिग्री का कोण बन रहा हो तो किया गया कार्य क्या होगा? तो आप ध्यान में रखेंगे सर, क्या ध्यान में रखेंगे कि बल और विस्थापन के बीच में, बल यानी कि F और विस्थापन यानी कि S, तो बल और विस्थापन के बीच में अगर कोई एंगल बन रहा हो, कोण बन रहा हो, तो सर हम लोग कार्य कैसे निकालते हैं? तब सर हम लोग कार्य W equal to F S cos theta से निकालते हैं। क्या ध्यान में रखेंगे सर? जब बल और विस्थापन के बीच में कोई कोण बन रहा होता है तो उस सिचुएशन में हम लोग किया गया कार्य किससे निकालते हैं sir? F S cos theta से निकालते हैं। यहाँ पे आपको कॉस थीटा के मात्र तीन वैल्यू याद रखने हैं, बाकी के सारे चीज़ अपने आप सॉल्व हो जाएंगे। आप कहेंगे सर वो तीन वैल्यू कौन सा? तो ध्यान में रखिएगा, कि कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू कितना होता है? आप सभी कहेंगे वन होता है। सर कॉस 180 डिग्री का वैल्यू कितना होता है? आप सभी कहेंगे माइनस वन होता है। और कॉस 90 डिग्री का वैल्यू कितना होता है सर? तो आप सभी कहेंगे जीरो होता है। क्या कहेंगे सर? जीरो होता है। मेरे मित्र आप कहते हो जब बल और विस्थापन के बीच में सर कोण बनेगा तो कार्य मेरा ये फॉर्मूला देगा एफ एस कॉस थीटा। तो आप सिंपल सोचो कि अगर F S cos zero degree हो जाए तो आपका वर्क क्या होगा? तो आप कहेंगे सर कैसी बात कर रहे हैं, यहाँ पे वन है तो कार्य मेरा मैक्सिमम होगा, अधिकतम होगा। साथ ही साथ आप ये भी ध्यान में रखेंगे कि अगर बल और विस्थापन के बीच में जीरो डिग्री का एंगल बन रहा हो, मतलब क्या कि कोई एंगल ही नहीं बन रहा हो, तो किया गया कार्य धनात्मक होता है और अधिकतम होता है। नेक्स्ट, अगर बल और विस्थापन के बीच में 180 डिग्री का एंगल बन रहा हो तो आप कहेंगे सर 180 डिग्री का वैल्यू तो माइनस वन होता है, तो किया गया कार्य क्या हो जाएगा सर? किया गया कार्य निगेटिव हो जाएगा। और जब बल और विस्थापन के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनेगा तो आप कहते हैं सर कॉस थीटा लेना है, कॉस 90 डिग्री का वैल्यू जीरो डिग्री होता है, तो किया गया वर्क क्या हो जाएगा सर? जीरो हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अब आप बताइए कि आपका क्वेश्चन क्या होगा। आप कहेंगे कि सर हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया है जब बल और विस्थापन के बीच कोण 90 डिग्री हो तो किया गया कार्य डैश होगा, बताइए क्या होगा? आप कहेंगे सर जीरो होगा। तो आपकी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? आप सभी कहेंगे sir option number D is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं आप समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, आपसे क्या पूछा जा रहा है? आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा और उसकी एसआई इकाई सही रूप से सुमेलित नहीं है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि नीचे कुछ ऑप्शन में फिजिकल क्वांटिटी दिए हुए हैं और उसके एसआई यूनिट दिए हुए हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट सही रूप से मिला हुआ नहीं है, सही रूप से सुमेलित नहीं है। आपका ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है फ्रीक्वेंसी, जिसका एसआई यूनिट क्या होता है? आप सभी कहेंगे सर हर्ट्ज होता है। अच्छा ध्यान में रखिएगा कि हर्ट्ज को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं सर? तो एच जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट आपका ऑप्शन क्या है सर? मैग्नेटिक फ्लक्स है। आप बताइए मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा यूनिट क्या होता है? आप सभी कहेंगे सर वेबर होता है। क्या होता है? वेबर, जिसका सिंबल होता है डब्ल्यू बी। लेकिन आपके क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है सर? टेस्ला दिया हुआ है। तब तो ये आपका ऑप्शन गलत हो गया, ये सही रूप से सुमेलित नहीं है। चलिए अगला ऑप्शन देखते हैं। अगले ऑप्शन में है आपको प्रेशर। आप सभी समझते हैं प्रेशर किसको बोलते हैं सर? तो दाब को बोलते हैं, और दाब का यूनिट तो होता ही है सर पास्कल। अच्छा पास्कल का सिंबल क्या होता है सर? पी ए, ध्यान में रखेंगे इस चीज़ को। नेक्स्ट आपका ऑप्शन दिया हुआ है इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस। अच्छा इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस का हिंदी क्या होता है सर? तो विद्युत चालकता। ध्यान दीजिएगा आपका क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों मिक्स रहता है, तो जब भी पढ़ें तो ठोस चीज़ पढ़ें, मतलब क्या हिंदी और इंग्लिश दोनों साथ में पढ़ें, ताकि एग्जाम में अगर ये सब चीज़ मिल जाए तो वहाँ पे आप हड़बड़ाएं नहीं। देखिए विद्युत चालकता का ऐसा यूनिट आप सबों को याद आ गया होगा, क्या? तो सर सीमेन होता है। क्या होता है सर? सीमेंस होता है।
अब आप कहेंगे कि सर ऑप्शन नंबर बी में जो आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है टेस्ला, सर ये तो गलत है, और हमसे क्वेश्चन भी यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा अपने एसआई यूनिट के साथ सही रूप से सुमेलित नहीं है। तो आपकी इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। तो आप सभी टिक कर लेंगे, option number B is the right answer of this question. आप में से बहुत सारे कहेंगे कि सर फ्रीक्वेंसी को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, तो सर फ्रीक्वेंसी को हम लोग एन से रिप्रेजेंट करते हैं। और फ्रीक्वेंसी के बारे में हम लोग क्या कहते हैं कि सर ये आवर्तकाल का व्युत्क्रम होता है, मतलब क्या, एन इक्वल टू वन बटा टी। टी को यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं सर, पीरियड ऑफ टाइम, या हिंदी में आवर्तकाल बोलते हैं। तो आप इस फॉर्मूला को भी ध्यान में रखिएगा, आपके लिए एग्जाम उपयोगी है। नेक्स्ट, आप में से बहुत सारे मित्र कहेंगे कि ये मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है। आज तक हम सिर्फ इसका यूनिट जानते रहे हैं, लेकिन कभी ये जानने का कोशिश नहीं की कि ये चुंबकीय फ्लक्स होता क्या है। तो ध्यान में रखेंगे बस छोटा सा बात, किसी बंद क्षेत्र में या किसी क्लोज एरिया में जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है उसकी जो संख्या होती है उसी को चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। और चुंबकीय फ्लक्स का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है वेबर। और सीजीएस यूनिट अगर आपसे पूछ दिया जाए किसका, चुंबकीय फ्लक्स का, तो आप कहेंगे सर मैक्सवेल। क्या कहेंगे, मैक्सवेल। आप में से बहुत सारे के मन में ये खटक रहा होगा कि सर फिर टेस्ला क्या होता है, तो मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि वेबर पर मीटर स्क्वायर को क्या बोला जाता है सर, टेस्ला बोला जाता है। वेबर पर मीटर स्क्वायर को टेस्ला बोला जाता है और टेस्ला को हम लोग टी से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, टी से। अब आप में से बहुत सारे कहेंगे दाब का फॉर्मूला क्या होता है, प्रेशर का फॉर्मूला, तो फोर्स बटा एरिया, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम लोग पास्कल कहते हैं, आप सभी जान रहे होंगे। बहुत सारे मित्र विद्युत चालकता से परेशान होंगे कि ये क्या होता है, तो किसी चालक तार के प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं। मतलब मान लीजिए कि अगर किसी चालक तार का प्रतिरोध आर है तो हम लोग उसका चालकता कैसे निकालेंगे, तो हमने बोला सर चालक तार के प्रतिरोध का व्युत्क्रम मतलब वन बटा आर क्या कहलाएगा सर, चालकता कहलाएगा। हाँ, चालकता को हम लोग जी से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जी से। और ओम इनवर्स को ही हम लोग क्या बोलते हैं सर, सीमेन बोलते हैं। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान में रखेंगे। आप कहेंगे ओम इनवर्स का है, तो अरे भाई वाह, प्रतिरोध के यूनिट क्या होता है, ओम, तो वन बटा ओम हो जाएगा। एकरे हम ऐसे लिख दिए तो क्या गलत कर दिए। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान में रखेंगे कि ओम इनवर्स को हम लोग क्या कहते हैं, सीमेंस कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप पूरे ऑप्शन को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर तीन आपसे पूछा जा रहा है कि यदि किसी वस्तु का भार 200 न्यूटन है तो इसका द्रव्यमान ज्ञात करें, जबकि जी का वैल्यू कितना लेना है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है। बड़ा ही आसान सा सवाल। आप कहेंगे कि सर भार इक्वल टू हम लोग फार्मूला पढ़ते हैं, वस्तु का द्रव्यमान गुना गुरुत्वीय त्वरण, या हम लोग W equals to M G formula पढ़ते हैं, पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं? कहेंगे सर बिल्कुल।
आपके क्वेश्चन में W कितना दिया हुआ है? आप कहेंगे सर 200 न्यूटन दिया हुआ है। G का वैल्यू कितना लेना है? 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है। क्या निकालना है आपको सर? तो वस्तु का मास निकालना है। तो भैया भार के जगह 200 को रखिए और m तो आपको निकालना ही है, g का वैल्यू 10 लेना है, तो 10 गुना 20 200, मतलब क्या कि वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा 20 केजी। तो आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे sir option number D is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर चार, बहुत ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि ध्वनि तरंगों की गति 700 मीटर पर सेकेंड है, ध्वनि तरंगे 7 किलोमीटर की यात्रा करने में कितना समय लेगी? बताइए कितना समय लेगी? इसका सीधे आंसर हो जाएगा सर 10 सेकेंड। आप कहेंगे सर कैसे हो जाएगा? तो देखिए ध्वनि तरंग का स्पीड कितना दिया हुआ है, ध्वनि तरंग का स्पीड कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे सर क्वेश्चन में दिया हुआ है 700 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब इस ध्वनि तरंग को कितना दूरी कवर करना है सर? 7 किलोमीटर। तो देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि ध्वनि तरंग अगर 700 मीटर पर सेकंड के स्पीड से चले तो इसको 7 किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा। देखिए स्पीड है यहाँ पे, डिस्टेंस है यहाँ पे और टाइम है यहाँ पे। कुछ याद आ रहा है? आप कहेंगे सर बिल्कुल याद आ रहा है, स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस बटा टाइम होता है। जी सर बिल्कुल इसी कंसेप्ट को ध्यान में रखिए। हाँ ध्यान में रखिएगा कि जब भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन आप बनाएं तो हमेशा कोशिश करें कि यूनिट एक बार चेक कर लें कि यूनिट सेम है या नहीं है। देखिए यहाँ पे ध्वनि तरंग की स्पीड मीटर पर सेकेंड में दिया हुआ है और उसको जाना है सर सात किलोमीटर, जबकि यहाँ पे अगर मीटर रहता तो कहते सर सेम यूनिट में है, किलोमीटर तो सर बड़ा यूनिट हो जाएगा, डिफरेंट यूनिट हो जाएगा। तो कोई बात नहीं, किलोमीटर को सर मीटर में बदलेंगे तो आप कहेंगे एक हज़ार से गुना कर दीजिए सर, बच्चा थोड़ी है, सीधे लिख दीजिए सात हज़ार मीटर। तो आगे आपका दूरी कितना सर, सात हज़ार मीटर। आपको समय निकालना है तो आप क्या कहेंगे कि सर समय इक्वल टू हो जाएगा दूरी अब बटा दूरी अब बटा चाल। तो दूरी कितना है सात हज़ार मीटर, चाल कितना है सात सौ मीटर पर सेकेंड। ये दोनों ये दोनों कट जाएगा और सात दहाई के कितना होता है सत्तर। अब बताइए दस सेकेंड हम आंसर आपको कह दिए तो क्या गलत कह दिए। तो आपके इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करते हैं आप समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि किसी गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह का केंद्र वह बिंदु है जिसे डैश कहा जाता है। आपके ऑप्शन में है नाभि, मुख अक्ष, ध्रुव, त्रिज्या। तो पहले तो आपको ये समझना होगा कि सर ये गोलीय दर्पण क्या है। तो मेरे मित्र आप सभी कहेंगे कि ऐसा दर्पण ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह गोलीय हो क्या कहलाता है? गोलीय दर्पण कहलाता है। गोलीय दर्पण कितने प्रकार के होते हैं सर? दो प्रकार के होते हैं। पहला को हम लोग अवतल दर्पण बोलते हैं, दूसरा को हम लोग उत्तल दर्पण बोलते हैं। दूसरा को हम लोग क्या बोलते हैं सर? उत्तल दर्पण बोलते हैं। देखिए आपसे क्या कहा जा रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि किसी गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह का केंद्र वह बिंदु है। अब चाहे दर्पण आपका अवतल हो या उत्तल हो, तो इन दोनों के परावर्तक सतह का जो केंद्र है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो मेरे मित्र यहाँ पे एक फिगर को आप देखिए, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए कि ये आपका कौन सा दर्पण है, आप कहेंगे मानना क्या है, बना तो रहे हैं अवतल दर्पण, तो ये अवतले दर्पण होगा सर। तो ये आपका एम और एम, एम और एम डैश आपका अवतल दर्पण है सर। ये क्या होगा इसका? तो आप कहेंगे सर मुख अक्ष होगा। और ये यहाँ पे क्या लेते हैं सर? तो हम लोग कहते हैं सर ये दर्पण का ध्रुव कहलाता है। मतलब क्या हुआ कि दर्पण के परावर्तक सतह का जो केंद्र बिंदु है इसको हम लोग क्या कहते हैं? ध्रुव कहते हैं। तो देखिए आपके क्वेश्चन का जवाब तो आपको मिल गया। आपसे जो पूछा जा रहा है कि किसी गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह का केंद्र वह बिंदु है, तो अवतल दर्पण गोलीय दर्पण है। और अभी आप देख रहे हैं कि अवतल दर्पण के परावर्तक सतह का जो केंद्र बिंदु है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं? ध्रुव कह रहे हैं। तो आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी हो गया। आप कहेंगे सर इसके आगे क्या रहता है? तो ध्यान दीजिए कि ध्रुव के बाद जो आपका पॉइंट रहता है मुख्य अक्ष पे, उसको हम लोग फोकस बोलते हैं। और फिर क्या होता है सर? वक्रता केंद्र होता है। आपको क्या ध्यान में रखना है कि गोलीय दर्पण में P और C, P और C जो आप यहाँ पे देख रहे हैं सर, ये P और C क्या कहलाता है? तो मुख अक्ष कहलाता है। क्या कहलाता है सर? मुख अक्ष कहलाता है। आपको ध्यान में रखना है। C को हम लोग वक्रता केंद्र बोलते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र, सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये जो F है इसको हम लोग फोकस पॉइंट बोलते हैं। F जो है ये क्या है सर? फोकस पॉइंट है। और ये P से लेकर के F तक की जो दूरी है इसको हम लोग छोटा वाला F से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसके बारे में क्या कहते हैं कि सर ये फोकस दूरी है। क्या है सर? फोकस दूरी। और ध्यान में रखेंगे कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में एक संबंध होती है सर। क्या संबंध होती है? तो F equal to R by two होती है। आपको ये भी ध्यान में रखना होगा, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या और फोकस में संबंध होती है। क्या? तो वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की दो गुनी होती है। तो ये दो बात भी आप ध्यान में रखिएगा। P से लेकर के F तक की दूरी को हम लोग फोकल दूरी या फोकल लेंथ कहते हैं, जिसको F से रिप्रेजेंट करते हैं। फोकस बिंदु दर्पण का वह बिंदु होता है जहां पे मुख्य अक्ष के समांतर आती हुई प्रकाश की किरणें परावर्तन के बाद मिलती है, और इस पॉइंट को हम लोग वक्रता केंद्र बोलते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि अब अगर आपको इसके आसपास से भी कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो उसका जवाब दे देंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपसे क्या पूछा जा रहा है सर? क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे पूछा जा रहा है कि एक चम्मच जो टेढ़ा दिखता है किसका उदाहरण है? सॉरी, यहाँ पे आप थोड़ा सा क्वेश्चन को सुधार कर लीजिएगा, ये लिख लीजिएगा कि एक चम्मच, एक चम्मच जो जल में टेढ़ा दिखता है, एक चम्मच जो जल में टेढ़ा दिखता है, जल में टेढ़ा दिखता है किसका उदाहरण है? टेढ़ा दिखता है किसका उदाहरण है? अब आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा। आपके ऑप्शन में क्या दिया हुआ है सर? प्रतिबिंबन, अपवर्तन, धारण, केंद्र बिंदु। क्या होगा इसका आंसर? मेरे मित्र, आप सभी को मालूम है कि जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो थोड़ी सी मुड़ जाती है और इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं? अपवर्तन कहते हैं। प्रकाश के अपवर्तन के चलते जब आप पानी में अपना पैर डुबोते हैं तो आपका पैर थोड़ा सा सूजा हुआ लगता है, या पानी में कोई छर रखते हैं तो आपको छर कैसा दिखता है सर? ऊपर उठा हुआ दिखता है। मतलब क्या कि आप कह सकते हो कि मुड़ा हुआ दिखता है, टेढ़ा दिखता है आपको। या फिर हलवाई की दुकान में जो रखा हुआ रसगुल्ला होता है कांच में, वो आपको ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा दिखता है। That's all are example of refraction of light. ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं सर? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के एग्जाम्पल हैं। तो मेरे मित्र, इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखेंगे जब भी आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए कि जल में कोई चीज़ डूबा हुआ है तो वो किसका उदाहरण है, तो आप समझ जाएंगे सर प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण है। क्यों? क्योंकि हम लोग को पता है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो क्या होती है सर? मुड़ जाती है, और प्रकाश के मुड़ने की इसी घटना को हम लोग प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। और इसीलिए हम लोगों को कोई भी चीज़ जल में क्या दिखता है? टेढ़ा दिखता है। मेरे मित्र, आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। आप में से बहुत सारे कहेंगे कि सर ये माध्यम क्या होता है, तो ध्यान में रखेंगे कि माध्यम आपके पास मात्र तीन है, ठोस, द्रव और गैस। आप कहेंगे यहाँ पर कौन माध्यम है, तो भाई बाप प्रकाश जो है वो हवा से द्रव में जा रहा है, तो एक माध्यम आपका गैस हो गया। हवा क्या है सर? एक प्रकार का गैस ही है ना। और दूसरा आपका क्या हो गया? द्रव हो गया। तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। तो इससे संबंधित जो कुछ भी आपको एग्जाम्पल पूछे जाएंगे सब किसका उदाहरण होगा? प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण होगा। तो आपकी इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा sir? Option number B is the right answer of this question. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवन, आपसे क्या पूछा जा रहा है? बहुत ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि कैल्शियम ऑक्साइड में द्रव्यमान के अनुसार कैल्शियम और ऑक्सीजन का अनुपात डैश होता है। ध्यान दीजिए, मैंने बहुत सारे वीडियो में आपको बताया है ये सारी चीज़ें कि द्रव्यमान का अनुपात हम लोग कैसे निकालते हैं। देखिए, आपका फॉर्मूला दिया हुआ है सी ए ओ, जिसको हम लोग क्या पढ़ते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड। एकरे हिंदी में हम लोग कली चूना भी कहते हैं। क्या कहते हैं सर? कली चूना। ध्यान में रखिएगा, भखरा चूना भी आ जाता है। तो क्या कहिएगा sir? C A O H whole two. Calcium hydroxide को क्या कहते हैं? भखरा चूना, और सी ए ओ को कैल्शियम ऑक्साइड कहते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कैल्शियम ऑक्साइड में कैल्शियम और ऑक्सीजन का, कैल्शियम और ऑक्सीजन का भार के विचार से, यानी कि द्रव्यमान के विचार से अनुपात क्या है।
आप सबों को मालूम है कि कैल्शियम ऑक्साइड में यहाँ पे कैल्शियम का परमाणु भार कितना होता है? आप कहेंगे सर 40 होता है। तो कैल्शियम ऑक्साइड में कैल्शियम की एक ही परमाणु है, तो एक ही परमाणु का भार हम यहाँ पे लिखेंगे, तो हमने लिख दिया यहाँ पे। अब आपको पता है कि ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है? आप कहेंगे सर 16 होता है। क्या पूछा जा रहा है कि इन दोनों कैल्शियम ऑक्साइड में कैल्शियम और ऑक्सीजन परमाणु के द्रव्यमान का अनुपात क्या होगा? तो ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान 16, इसका मतलब 40 और 16 का रेशियो पूछा जा रहा है। बिल्कुल पूछा जा रहा है सर जी यही। तो फोर्टीन is to sixteen कर दीजिए, इसको कैंसिल कीजिएगा तो चार दाहें चालीस, चार चौका सोलह, दो दूना चार और दो पाँच छः दस, मतलब क्या कि फाइव इज टू टू के रेशियो में है। तो आपके इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे sir option number A is the right answer of this question. मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि जब भी आपको किसी भी केमिकल फार्मूला का उसमें जो उपस्थित अवयवी तत्व हैं भार के विचार से अनुपात पूछा जाए तो बस जितने भी उपस्थित अवयवी तत्व हैं उन सब का आप परमाणु भार या अणुभार निकाल लेंगे और सबका अनुपात निकाल देंगे, वही आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, आपसे क्या पूछा जा रहा है? क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा जा रहा है कि उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ही ठोस वस्तु में परिवर्तित हो जाती है। ध्यान दीजिए, आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ही, जिसमें गैस सीधे ही किसमें परिवर्तित हो जा रहा है? ठोस में परिवर्तित हो जा रहा है। आपका ऑप्शन क्या दिया हुआ है सर? सब्लिमेशन, दूसरा ऑप्शन है डिपोजिशन, तीसरा ऑप्शन है कंडेंसेशन, चौथा ऑप्शन है इवोपरेशन। आप में से बहुत सारे महानुभाव ऐसे होंगे जो क्वेश्चन को बस इतना ही पढ़े होंगे, उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ही ठोस, गैस सीधे ही ठोस मार दिए होंगे ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन, एकदम गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम लोग ऊर्ध्वपातन के बारे में क्या कहते हैं सर? तो ऊर्ध्वपातन के बारे में हम लोग कहते हैं कि जब कोई ठोस आपका, जब कोई ठोस गर्म करने पर सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है, कोई ठोस, ठोस सॉलिड जब आपका क्या हो, गर्म करने पर गैस में परिवर्तित हो जाए बिना द्रव अवस्था में आए हुए, तो इस प्रक्रिया को हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। सब्लिमेशन इसी को इंग्लिश में कहते हैं, जो आपके ऑप्शन ए में दिया हुआ है। तो ऊर्ध्वपातन का मतलब होता है ठोस का गैस में बदलना बिना द्रव अवस्था में आए हुए। आपके क्वेश्चन में पूछा जा रहा है उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ठोस में परिवर्तित हो जाता है। तो भाई बात ठोस गैस में बदल रहा है, यह गैस को ठंडा करोगे तो फिर ठोस मिल जाएगा। मतलब क्या कि ऊर्ध्वपातन का ही रिवर्स प्रक्रिया होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं, जो आपका ऑप्शन बी में दिया हुआ है। तो आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? आप सभी कहेंगे sir option number B is the right answer of this question. क्या कि सर सब्लिमेशन का उल्टा क्या होता है? डिपोजिशन होता है। सब्लिमेशन का उल्टा डिपोजिशन होता है। भाई बात क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड बदल गया है, पहले सीधा पूछा जाता था, अब थोड़ा ऐसे करके घुमा दिया जाता है। तो थोड़ा सा आप इन सब टाइप के क्वेश्चन पे ध्यान रखेंगे और ज़्यादा भावना में बहने की कोशिश नहीं करेंगे एग्जाम में। चलिए अब हम लोग अगले ऑप्शन की बात करते हैं। आप इसको समझ गए होंगे कि सर सब्लिमेशन में ठोस सीधे गैस में बदल जाता है और डिपोजिशन में सर गैस को जब ठंडा करते हैं तो किसमें बदल जाता है, ठोस में। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट आपका ऑप्शन है कंडेंसेशन। भैया इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, संघनन बोलते हैं। कंडेंसेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं, संघनन बोलते हैं। आप कहेंगे सर ये क्या होता है, तो आप लोग चाय बनाते होंगे, भाई बैचलर लाइफ है तो कुछ ना कुछ तो ज़रूर खाना बनाते होंगे। तो किचन के शेड में आप देखते होंगे कि जब आप खाना बना रहे होते हैं या चाय बना रहे होते हैं तो ऊपर भाप लग जाता है, जिसको हम लोग वाष्प बोलते हैं। और जब आप चाय बना के हट जाते हैं तो वही वाष्प जब आपका क्या होता है, ठंडा होता है, तो बूंद बूंद के रूप में क्या होता है सर, आपको गिरना शुरू कर जाता है। इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं सर, संघनन बोलते हैं। मतलब क्या कि वाष्प का ठंडा होने के उपरांत द्रव में परिवर्तित हो जाना क्या कहलाता है, कंडेंसेशन कहलाता है, संघनन कहलाता है। तो आप इस चीज को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट आपके ऑप्शन में दिया हुआ है इवोपरेशन। तो दो चीज होता है, एक होता है इवोपरेशन और दूसरा होता है वेपोराइजेशन। तो ध्यान में रखिएगा वेपोराइजेशन जब भी होगा तो एक निश्चित बॉइलिंग पॉइंट पे होगा, लेकिन इवोपरेशन जो है वो किसी भी तापमान पे हो जाएगा, इवन रूम टेम्परेचर पे भी हो जाएगा। तो आप इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि वेपोराइजेशन एक निश्चित तापमान पे होगा, जबकि वाष्पन जो है आपका किसी भी तापमान पे हो सकता है, रूम टेम्परेचर पे भी हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे पूछा जा रहा है कि विज्ञान में कौन सा नियम मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है। आपसे क्या पूछा जा रहा है, विज्ञान में कौन सा नियम मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है। पहला ऑप्शन है मिश्रण के घटक उनके गुणों को बरकरार रखते हैं, बिल्कुल ही सही है। मिश्रण आपका जो भी होता है उनमें उसके अवयवी घटकों का जो गुण होता है वो विद्यमान होता है, क्योंकि हम लोग मिश्रण के बारे में क्या कहते हैं, जब दो या दो से अधिक पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देते हैं तो मेरा मिश्रण तैयार हो जाता है। तो आपका ये चीज़ तो सही है सर। दूसरा आपका ऑप्शन कह रहा है कि मिश्रण अलग अलग पदार्थ के हो सकते हैं, बिल्कुल सही है सर, दो भिन्न भिन्न पदार्थों को मिलाने से ही क्या बनता है, मिश्रण बनता है। और तीसरा ऑप्शन है इसे भौतिक विधि से अलग किया जा सकता है, बिल्कुल। मिश्रण के अवयवी तत्वों को ही अलग करने के लिए तो हम लोग मिश्रणों का पृथक्करण के नाम से टॉपिक पढ़ते हैं, जिसमें हम लोग इवोपरेशन के बारे में पढ़ते हैं, सेडिमेंटेशन के बारे में पढ़ते हैं, डिसेंटेशन के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद क्रोमेटोग्राफी पढ़ते हैं हम लोग, डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ये सब के सब क्या है, मिश्रण के अवयवों को अलग अलग करने का तो तरीका है। तो आपका ये चीज़ भी सही है। तीसरा चौथा आपका ऑप्शन है इसकी संरचना तय है, नहीं सर, मिश्रण की संरचना तय नहीं होती है। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विज्ञान में कौन सा नियम मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है, तो आप कहेंगे सर ऑप्शन डी मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है, और मिश्रण का कोई संरचना नहीं होता है, कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है। आप में से बहुत सारे मित्र कहेंगे कि सर फिर यौगिक क्या होता है, तो ध्यान में रखिएगा कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ एक दूसरे के साथ एक निश्चित अनुपात में मिलाए जाते हैं तब हम लोगों का क्या बनता है, यौगिक बनता है। जैसे कि आपने देखा अभी कि कैल्शियम ऑक्साइड में कैल्शियम और ऑक्सीजन का अनुपात क्या था, तो आपने देखा था sir five is to two था, मतलब ये निश्चित अनुपात है। कैल्शियम ऑक्साइड जहां भी बनाएंगे तो हमको क्या रेशियो रखना होगा, फाइव इज टू टू का ही रेशियो रखना होगा। तो उम्मीद करते हैं मिश्रण और यौगिक क्या होता है उस चीज़ को आप समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि धातु में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन के पथ का आकार होता है। मेरे मित्र, आप सबों को पता है कि कोई भी अगर धात्विक मटेरियल है, धात्विक वस्तु है, तो उसमें क्या होगा सर, मुक्त इलेक्ट्रॉन होगा। क्या होगा, मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो हम में से बहुतों को लगता है कि मुक्त इलेक्ट्रॉन एकदम सीधी डायरेक्शन में जाती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ये जो धातु के अंदर, किसी भी धात्विक मटेरियल के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये हमेशा वक्र रेखा में जाते हैं, मतलब टेढ़ा मेढ़ा होते हुए जाते हैं। तो हम लोग सीधे इसको क्या बोल देते हैं कि धातु में मुक्त इलेक्ट्रॉन वक्र रेखा में गमन करते हैं, यानी कि कर्व लाइन में गमन करते हैं। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि धातु में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन के पथ का आकार डैश होता है, आप सभी कहेंगे सर वक्र होता है, कर्व होता है। तो आपकी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मेरे मित्र, उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक के सारे सवाल को आप अच्छे से समझ पाए होंगे। अब इससे संबंधित कोई और सवाल पूछा जाए तो उसका जवाब आसानी से दे सकते हैं। वीडियो हो जाएगा आपका बहुत लंबा, जब आपके पांच क्वेश्चन और सॉल्व होंगे तो आपको परेशान नहीं होना है। पांच क्वेश्चन का आपको अलग से पार्ट मिल जाएगा, वीडियो प्लेलिस्ट में अवेलेबल रहेगा। और हाँ, जिसने अभी तक Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर के आप Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपको पर डे साइंस क्वेश्चन मिलते रहे और उसका डिस्कशन आपको मिलते रहे। और मैं एक और चीज़ आपसे कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो के टाइमिंग में थोड़ा सा इधर उधर हो अभी एक दो दिन, तो आप समझ जाना कि सेटअप में थोड़ी बहुत परेशानी हो रही है, अदरवाइज आपकी क्लासेस रेगुलर है और चलती रहेगी। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा पाए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.